दोस्तों IPL 2022 का आज 61 मुकाबला संराइजस हैदराबाद बनाम कोलकाता नाइटर्स के बीचे खेला गया कोलकाता नाइटर्स ने संराइजस हैदराबाद को हरा कर पोइंच टेबल में 12 अंकों के साथ चटे अस्तान पर पहुँझ गी है आपकी फेवरेट टीम कौन से असान पर है यहां से किस टीम को कितने मैच और जीतने होंगे प्ले आफ में कौलीफाय करने के लिए तो यह औरेंज कैप और परपल कैप की रेस और भी तेज जो हो चुकी है तो ऐसे में परपल कैप और और औरेंज कैप होल्डर कौन से ओ दो मैं इस वीडियो में आपको आगे बताने वालो तो दूस्तों वीडियो में अन्तित कब बने रहना और अगर आप इस चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना पोइंस टेबल में दसवे नंबर पर है मुंबई इंडियन मुंबई इंडि इन मैच में इस टीम को जीते मिल चुकी है वह इस टीम के पास टोटल 6.100 रंड रेट माइन जीरो पॉइंड 613 है और यह टीम आफिसली प्ले आफ से बाहर हो चुकी है दो मैच और मुंबई इंडियन को के ला और मुंबई इंडियन के पास अब कोई भी चांद नहीं प्ल 12 मैच खेली है और इन 12 मैचों में से 8 मैच में हार का सामना करना पड़ है जबकि 4 मैच में इस टीम को जीत मिली है वह इस टीम के पास टोटल 8.100 रंड रेट माइन 0.181 है और चन्नाई सुपर किंग भी ओफिसली प्ले आफ से बाहर हो चुकी है अभी 2 मैच और चन्नाई मेलना है दोनों मैच में इस टीम को जीत मिलती भी है तो भी यह टीम प्ले आफ में कौलिफायर नहीं कर पाई तो सुप पोइंच टेबल में 8 वे नंबर पर खिसक चुई है आज का मैच हारने वाली टीम संराइजस हैदराबाद संराइजस हैदराबाद IPL 2022 में अब तक 12 मै मैचों में से 7 मैच में हार का सामना करना पड़ा जबकि 5 मैच में इस टीम को जीत मिली है वह इस टीम के पास टोटल 10 पॉइंट अने अने भी इस टीम का माइनस में है बागी बचे 2 मैच और संराइजस हैदराबाद को खिलने है अगर आने वाले दोनों मैच में इस टीम को ज़्यादा कम दिखाई दे रहे हैं अब इस टीम को दूसरे टीमों पे डिपेंड रहना होगा तब यह टीम प्लेइआफ में कौलिफाय कर सकती है होई पॉइंच टेबल में साथवे नंबर पर है पंजाबो किंग्स पंजाब किंग्स आईपिल 2022 में अब तक 12 मैचे खेल चुकी है और इन 12 मैचों में से 6 मैच में आरका सामना करना पड़ा है जबकि 6 मैच में इस टीम को जीते मिली है होई इस टीम के पास टोटल 12 पॉइंट है नेट रन रेट की बात का तो प्लस 0.023 इस टीम का नेट रन रेट है दो मैच और इस टीम को खेल ले है अगर आने वाले दोनों मुकाबले में इस टीम को जीते मिलती है तो ये टीम प्ले आफ में कौलिफाय कर सकती है वह इस टेवल में छटे नंबर पर है आज का मैच जीतने वाली टीम कोलकाता नाइट आइडर्स कोलकाता नाइट आइडर्स आईपिल दो हजार बाइत में अब तक 13 मैच खेली है और इन 13 मैचों में साथ मैच में हार का सामना करना पड़ है जबकि 6 मैच में इस टीम को जी और अपना नेटरनेट और बहतरी ने करती है तो इस टीम को दूसरे टीमों पे ज़्यादा डिपेंड रहे नहोगा तब ये टीम प्ले ओफ में कौलिफाय कर सकती है। ज़्यादा बहतर है प्लस 0.210 इस टीम का नेटरन रेट है। दो मैच और डिली कैपिल को खेल ले है। अगर आने वाले दोनों मैच में इस टीम को जीत मिलती है। ये तो ये टीम आफिसली प्ले ओफ में कौलिफाय कर लेगी। वहीं पॉइंस टेपल में चौते नंबर पर जो टीम है वो है रोइल्चेलेंजर बिंगलोर। रोइल्चेलेंजर बिंगलोर की उमिद है काफी जादा बर्करार है। जांताकि इस टीम ने unserem मैच खेले और इन 13 मैचों में से 6 मैच में आर का सामना करना पड़ा है जबकि 7 मैच में इस टीम को जीत मिली है वह इस टीम के पास टोटल 14 पॉइंट है लेकिन नेट रन रेट इस टीम का काफी ज़्यादा खराब हो चुक है माइने 0.323 इस टीम का नेट रन रेट है अब ए बहतर है करना होगा वहीं पॉइंट टेवल में तीसरे नंबर पर है राजसान रॉल्स राजसान रॉल्स आईपिल 22 में अब तक 12 मैच खेल चुकी है और इन 12 मैचों में से 5 मैच में हार का सामना करना पड़ा है जबकि 7 मैच में इस टीम को जीत मिली है वहीं इस टीम के पा यह टीम जीती की तो यह टीम प्ले आफ में कॉलिफाइ कर लेगी वहीं पॉइंट टेबल में दूसरे नंबर पर है लगनो सूपर जैंस लगनो सूपर जैंस आल्मोस्ट प्ले आफ में कॉलिफाइ कर लिया है जहां अब तक इस टीम ने 12 मैच खेले है और इन 12 मैचों में स चार मैच में आरकाज सामना करना पड़ है, जबकि 8 मैच में इस टीम को जीत मिली है, होई इस टीम के पास टोटल 6 पॉंट है, नेट रन रेट कही टीमों से काफी ज्यादा बहतरी है, प्लेस 0.385 इस टीम का नेट रन रेट है, दो मैच और इस टीम को खेल ले हैं, अगर आन टाइटन्स IPL 2022 में अब तक 12 मैच खेली है और इन 12 मैचों में से 3 मैच में हार का सामना करना पड़ा जबकि 9 मैच में इस टीम को जीत मिली है वह इस टीम के पास अब तक 18 पॉइंट है नेट रन रेट भी इस टीम का बहतर है प्लैस 0.376 इस टीम का नेट रन रेट है और यह टीम आफिसली प्ले आफ में कौलिफाय कर लिया है दो मैच और इस टीम को खेलने है अगर आने वाले दोनों मैच में इस टीम को जीत मिलती है तो यह point stable में पहले number पर finish कर लेगी तो दोस्तों यह रहा IPL 2022 का नया point stable जो की 61 मुकाबले के बात का है अब बात करते हैं orange cap और purple cap की तो orange cap की race में सबसे ज़्यादा आगे चल रहे हैं जोस बटर जो अब तक 625 रन बनाने में कामियाब हुए है और orange cap अपने नाम में किया हुए है तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करदेना चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबादेना तैंक्यू सो मज गाईस फोर वाचिंग इस वीडियो